Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आपने आज न्यूज़पेपर में या कल भी ना ये SEBI के बारे में न्यूज़ पढ़ा होगा कि SEBI के कुछ एम्प्लॉयज़ है, यंग ऑफिसर्स है, जूनियर ऑफिसर्स है, उन्होंने कंप्लेन किया है मिनिस्ट्री को या बोर्ड मेंबर को। और मीडिया में भी ये न्यूज़ दिया है कि SEBI में बहुत ज़्यादा प्रेशर है काम का और उन्होंने डायरेक्टली एलिगेशंस लगाए हैं जो SEBI के चेयरपर्सन मैडम है माधवी बुच मैडम पे। तो इसके बारे में SEBI ने एक क्लियर कट ऑफिशियल रिप्लाई दिया है उनके वेबसाइट पे और वहाँ पर उन्होंने कहा है, क्योंकि ये वीडियो बनाने का पर्पज़ है और ये मैं बताता हूँ कि जो RBI के एग्जाम देने वाले भाई उनको नहीं देखना ये वीडियो। SEBI का फेज़ टू एग्जाम हुआ है तो वो अभी थोड़े रिलैक्स में है, रिलैक्स मूड में है और उनको ये जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि क्या होता है कि एग्जैक्ट क्या सिचुएशन है वो हमें कौन बता पाएगा, क्योंकि ये भी जो रिप्लाई होता है ऐसे रिप्लाई भी ऑर्गेनाइजेशन की इमेज बचाने को होता है और हमें आठ से दस ऑफिसर्स से अगर हम पर्सनली बात करेंगे तभी हमें पता चलेगा। अदरवाइज़ यहाँ पे भी अंदर भी लिखा है लेटर में कि ये Narrative सेट करने का एक ट्राई होता है। तो SEBI की तरफ से भी ये ऑफिशियल रिप्लाई आएगा तो वो भी मतलब हमें कितना सच मानना है वो आप डिसाइड कर सकते हैं, क्योंकि हर ऑर्गेनाइजेशन को अपना इमेज फाइनली बचाना होता है। यहाँ पे पर्पज़ ये है बनाने का कि यहाँ पे हमें दोनों सिचुएशन पता चले। बहुत लोग सैलरी के बारे में पूछते हैं कि भाई सैलरी कितनी है ओवरऑल सब सीटीसी पकड़ के, तो SEBI ने ऑफिशियल रिप्लाई दिया है यहाँ पे कि SEBI Grade A की फ्रेशर्स की सैलरी, फ्रेशर यानी कि जो यंग बंदा आता है इक्कीस बाईस तेईस चौबीस साल का होता है, उसकी जो सैलरी है थर्टी फोर लाख रुपीज़ है। और नए जो ऑफिसर्स है उनके साइड से ये डिमांड हो रही है कि ये सैलरी फोर्टी लाख रुपीज़ कर दे। और इसके बाद अभी जो रिवीजन है वो भी होना बाकी है, क्योंकि अभी इसका RBI NABARD SEBI का जैसे बैंक का सैलरी रिवीजन हुआ है वैसा SEBI का नहीं हुआ है। तो ये सारे इश्यूज हैं, हम यहाँ पे देखेंगे। RBI के जो कैंडिडेट्स है भाई उनको पढ़ाई पे ध्यान देना है, बिल्कुल भी यहाँ पे ये वीडियो में अभी देखने में टाइम वेस्ट मत करना है, बाद में आप देख सकते हैं, क्योंकि हर कौन से टाइम पे क्या करना चाहिए ये हमें पता होना चाहिए। ठीक है, ये वीडियो SEBI के जो एस्पिरेंट है उनके लिए है और जो अगले साल SEBI का एग्जाम देना चाहते हैं उनके लिए बनाया है। और इस साल बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो SEBI का जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा है, ऐसे भरा है कैंडिडेट्स ने, या फिर वो फॉर्म भरने के बाद नहीं देने वाले एग्जाम। लेकिन ये जो एग्जाम है SEBI का, यहाँ पे बहुत अच्छी वैकेंसी थी इस बार और लोगों ने काफ़ी सीरियसली एग्जाम दिया है। तो चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, ये है अभी अभी आया है SEBI का ऑफिशियल रिप्लाई आया है। यहाँ पे क्या क्या लिखा है मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे बताता हूँ, क्योंकि आपको पता होना चाहिए भी आप कौन से ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे हैं। और यहाँ पे एक देखिए क्या होता है ना, आप कितना काम कर रहे हैं, आप पे कितना प्रेशर है और सैलरी का एक रिलेशन होता है। मान लीजिए अभी बैंक में है, आपको बैंक में मान लीजिए क्लर्क को पचास हज़ार सैलरी मिल रही है अप्रोक्सीमेट और ऑफिसर को एक लाख मिल रही है सब पकड़ के। तो हम थोड़ा कंप्लेन करते हैं कि इतना काम है उतना काम है। क्या होता है ना, जब आपको सैलरी ज़्यादा मिले, अगर मैं यहाँ पे बोलूँ कि क्लर्क की सैलरी डेढ़ लाख कर दे और ऑफिसर की सैलरी चार लाख कर दे, तो आप इतना काम करेंगे क्या? तो करेंगे, क्योंकि क्या होता है एक हमारा एक अमाउंट होता है, उतने कंपैरिजन में अगर काम का मान लीजिए प्रेशर बढ़ता है तो हम सह लेंगे। हम क्या बोलते हैं कि भाई तीस हज़ार के लायक या नहीं काम तो सत्तर हज़ार का है, और सैलरी तीस हज़ार की दे रहे हैं। तो ये आपको समझना, यहाँ पे भले SEBI में प्रेशर है, यहाँ पे आप लेटर पढ़ेंगे ना, यहाँ पे क्लियर कट दिख रहा है कि भी प्रेशर है, प्रेशर है, लेकिन आपको वो प्रेशर हैंडल करने का थर्टी फोर लाख रुपए मिल रहा है, करेक्ट, थर्टी फोर लैक्स मिल रहा है। तो लोग अभी क्या कर रहे हैं, बार्गेन कर रहे हैं कि भाई हमें बहुत प्रेशर है, और उन्होंने कहा भी है यहाँ पे ये टैक्टिक है कि क्या है, हम ऐसे एलिगेशन लगाएंगे, प्रेशर है तो सैलरी बढ़ा के दो, अभी चालीस लाख देंगे तो भैया हम प्रेशर सहन कर लेंगे, पचास लाख देंगे तो प्रेशर सहन कर लेंगे। इस टाइप से ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जो काम होता है उसके अगेंस्ट हमें अगर बहुत ज़्यादा पैसा मिलता है तो हम कंप्लेन नहीं करेंगे, ठीक है। चलो यहाँ पे क्या मैं पढ़ के दिखाता हूँ, अगर आपको इंटरेस्ट है तो आपको देखना है, अदरवाइज आप स्किप कर सकते हैं। H R A issues of staff misguided by external elements to target credibility of the SEBI and its leadership. Leadership यानी कि माधवी मैम की बात कर रहे हैं। और उन्होंने देखो कितना मतलब ऐसे तरीके से लिखा है ना, बोलते कि भाई प्रोटेस्ट क्या किया है। अब fifteen minute silent protest was held in this regard, in this context. पंद्रह मिनट का प्रोटेस्ट किया है, वो भी साइलेंट, यानी कि बस आ गए और चलो चलो निकलो, ऐसा हुआ, ऐसा उन्होंने लिखा है। It is understood that when media reported this protest as being only about their working condition and allowances and perks and nothing about issues faced by the vast majority of investor and stakeholder. यानी कि SEBI क्या कर रहा है पता है, यहाँ पे SEBI उनके जो इन्वेस्टर्स है, यानी कि आप जो करोड़ों लोग हैं, उनका सपोर्ट लेने का ट्राई कर रहे हैं। यानी कि ये इनडायरेक्टली यहाँ पर बोल रहे हैं कि भाई देखो ये एम्प्लॉय जो है वो सिर्फ पर्क की बात करते हैं, वर्क कंडीशन की बात करते हैं, लेकिन भाई काम कौन करेगा। यहाँ पे ये क्लियर लिखा है कि जो इश्यूज है इन्वेस्टर रिलेटेड, यानी कि ये करोड़ों लोग हैं जिनका पैसा इन्वेस्टेड है, उसका क्या, यानी कि क्लियर कट ये ऑफिसर्स को बोल रहे हैं भाई आप काम करो, correct. A group of employees concisely designed a strategy to change the narrative. आपने बहुत बार देखा होगा Narrative, Narrative सेट किया जा रहा है, मतलब एम्प्लॉय की तरफ से Narrative सेट किया जा रहा है और ये SEBI की तरफ से दूसरा Narrative सेट किया जा रहा है। To frame the issue as an relating to work environment with an objective to have a bargaining power to seek more benefits. मैंने जो कहा कि भाई बार्गेन मतलब बोलो भाई बहुत काम है, बहुत काम है, बहुत काम है, तो क्या करना है, हम तो जॉब तो थोड़ी छोड़ने वाले हैं, परमानेंट जॉब है, भाई सैलरी बढ़ाओ, कितना है अभी चौबीस चौंतीस लाख है तो चालीस कर दो। अकॉर्डिंगली अ लेटर फोकस्ड, ये वर्क कल्चर का ये ऐसे ऐसा किया है। फिर आगे थोड़ा बहुत दिया। अब यहाँ पे देखो, SEBI officers are already well paid and for entry level officers grade A the cost to companies approximate thirty four lakhs per annum, which compares extremely favourably even with the corporate sector. A new demand placed by them would amount to additional CTC of six lakh rupees. यानी कि अभी थर्टी फोर लैक्स है, अभी वो बोल रहे हैं कि भाई चालीस कर दो, इसलिए ये सारा काम चालू है, ऐसा SEBI का कहना है, ठीक है। वर्किंग कल्चर के बारे में अभी देखो, मैं ये पढ़ूंगा ना अभी तो आपको पता चलेगा कि कितना वर्क प्रेशर है यहाँ पे, ये इनके सेंटेंस से समझ में आ रहा है। Monthly targets Set for the completion of work, sharp accountability, accountability यानी कि भाई काम नहीं हुआ तो आपको अकाउंटेबल पकड़ा जाएगा, मंथली टारगेट दिए जाएंगे, टाइमली रेजोल्यूशन होना चाहिए, परफॉर्मेंस होना चाहिए, रिवॉर्ड मिलेगा, अच्छा काम करेगा तो रिवॉर्ड मिलेगा, नहीं मिलेगा तो नहीं भी मिलेगा। Promotion policy, assessment criteria, performance, यानी कि परफॉर्मेंस क्राइटेरिया, रेजोल्यूशन, अकाउंटेबिलिटी की बात यहाँ पे हो रही है, यानी कि डेफिनेटली यहाँ पर प्रेशर है, लेकिन भाई सैलरी भी मिल रही है तो काम तो कहीं भी, भी करना है। आप कौन सा भी जॉब बताइए जहाँ पे प्रेशर नहीं, सब जगह पे प्रेशर है, ठीक है, और प्रेशर के अकॉर्डिंगली सैलरी मिलेगी तो लोग खुश रहेंगे। अब ये क्या बोल रहे हैं SEBI के ऑफिसर्स, यहाँ पे ये, ये इससे पता चल रहा है कि भाई अभी 4 लाख अगर 6 लाख बढ़ा के देंगे तो हम अच्छे से काम करेंगे, ऐसा ये लेटर का इंटेंशन। देखो ये भी Narrative सेट कर रहे हैं, ये भी Narrative सेट कर रहे हैं, आपको समझना है क्या है भाई, अनएम्प्लॉयड रहेंगे तो पूरे दुनिया का प्रेशर है, करेक्ट, तो इससे अच्छा है जॉब ले लो, काम तो कहीं पे भी करना है। चलिए मैंडेटरी सर्टिफिकेशन भाई करना ही करना है। क्वालिफ क्वांटिफाइड आउटपुट, क्वांटिफाई यानी कि भाई इतनी केस रेजोल्यूशन होना चाहिए, इतने घंटे काम करना चाहिए, जो कुछ भी होगा वो मेजर किया जाएगा। एडॉप्शन टू टेक्नोलॉजी भी करनी पड़ेगी आपको, नई नई टेक्नोलॉजी सीखनी पड़ेगी। The claims that unprofessional work culture, correct, तो अभी यहाँ पे क्या है, are misplaced and seems to stem from the instance such as under pitching of processing capability of officers as low as by 1/4 of actual cap, यानी कि लोग बहुत कम काम कर रहे हैं। Misreporting of status of achievement of K R S, misreporting हो रहा है, कौन मिस रिपोर्ट कर रहा है। शटलिंग फाइल, शटलिंग फाइल्स मतलब यहाँ से वहाँ ट्रैवल करना, between departments over long period to avoid taking decision, यानी कि फाइल इधर से उधर भेजो, उधर से इधर भेजो, काम नहीं करना है, ऐसा ये बोल रहे हैं। Adjusting appraisal marks of poorly performing officers to somehow make them eligible for promotion. अब ये कौन कर रहा है, करेक्ट, ऊपर वाले कर रहे होंगे, ऐसे कुछ यहाँ पे है। देखो अकाउंटेबल है, high standard of performance and accountability, कितने बार देखो ये, go to media, go to ministry, go to board, ऐसा मतलब वो बोल रहे हैं, ऐसे कंप्लेन कर रहे हैं। अभी यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक बहुत ज़बरदस्त और बड़ा एलिगेशन है और मैं बोलता हूँ इसके पीछे का रीजन क्या हो सकता है। It was an anonymous email that was sent and officers and associations have themselves condemned it and communicated to the same to HRD through emails. अभी देखो यहाँ पे क्या गेम है, मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पे गेम ऐसा है, मुझे बताओ अगर किसी को रियली कंप्लेन करना है तो वो ईमेल डाल के कैसे करेंगे, खुद का ईमेल डाल के। अगर खुद का ईमेल डाल के करेंगे तो भाई उनको तो कुछ ना कुछ निकाल के सस्पेंड भी कर सकते हैं, उनको तंग भी कर सकते हैं, परेशान भी कर सकते हैं, करेक्ट। और यहाँ पर ये जो क्या कहते हैं एसोसिएशन एंड ऑफिसर से भाई वो तो, अ, टॉप मैनेजमेंट के साइड से ही बात करेंगे। आपको पता है एसोसिएशन यूनियन जो हमारी बैंक की है वो कैसे काम कर रही है, भाई वो तो गवर्नमेंट की साइड लेंगी। यानी कि ये जो है ये क्लियर कट दिखाता है कि भाई कुछ ना कुछ हुआ है, क्योंकि जो ऑफिसर्स रियली प्रॉब्लम में हैं वो खुद का नाम बता ही नहीं सकते, क्योंकि बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशन कुछ भी एलिगेशंस डाल के किसी को निकाल भी सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, वो खुद का नाम आने ही नहीं देंगे। और ये एसोसिएशन वाले जो है, यूनियंस वाले हैं, वो कभी भी देखिए वो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनके खुद के बेनिफिट के लिए, वो कभी भी टॉप मैनेजमेंट और गवर्नमेंट का साइड लेते हैं। तो ये वही हुआ यहाँ पर। तो ये लेकिन ये क्लेम किया है, ठीक है। वहाँ पे क्या लिखा है, few unidentified set of staff members. भाई वो आइडेंटिफाई कैसे होने देंगे? इसी को तो हम कहते हैं कि विसल ब्लोअर। ये विसल ब्लोअर का टाइप का ही है ना, विसल ब्लोअर खुद का नाम थोड़ी बोलता है। तो ये आप अच्छे से पढ़ लीजिए, ये मेरा इंटरप्रिटेशन भी सही हो सकता है, गलत होता है, आपको क्या लगता है बताइए। उसके बाद अनरीजनेबल टारगेट्स, टारगेट्स तो है उसने लिखा हुआ है, SEBI junior officers in large numbers, high standard of performance, accountability, underpaid 34 lakhs to believe that they should get automatic promotion, यानी ऐसे काफ़ी सारे पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे क्या है, हमें देखो प्रेशर तो बहुत है। अभी ये जो है ना, अभी ये जो SEBI के ऑफिसर्स है यंग होंगे, कुछ एनर्जेटिक होंगे, उन्होंने स्टेप किया, अदरवाइज इतना मैनेजमेंट के साथ फाइट कोई नहीं करता। तो मुझे तो मतलब इनका जो डेयरिंग है उसको सैल्यूट करना पड़ेगा कि भाई इतना बड़े चेयरमैन चेयरपर्सन मैडम है, उनके साथ डायरेक्टली फाइट कर रही है। अभी देखो ना मीडिया में आया है और यहाँ पे ये रिप्लाई कर रहे हैं, बाकी कोई ऑर्गेनाइजेशन में इतनी हिम्मत नहीं है। RBI में भी बहुत सारे इशू, अभी आपको क्या बताया यहाँ पर, ठीक है, बहुत सारे इशूज है RBI में भी, लेकिन उतना डेयरिंग नहीं ना बताने का, करेक्ट। तो अभी बहुत सारा RBI में ओवरहॉल चल रहा है, लेकिन अब भी कुछ बताऊंगा मैं तो भाई आप तो परेशान हो जाएंगे, करेक्ट। तो फिर आप एलिगेशन लगाएंगे, <laughs> तो आपको पता है मैंने कहाँ कहाँ से आपको निकाल के इन्फॉर्मेशन, तो फिर बाद में देख लेंगे। अभी क्या करूँगा मैं कुछ बताऊंगा नहीं, डायरेक्टली जब आएगा तब आपको पता चलेगा, ठीक है। तो ये जो सारे इश्यूज है ये, और ये अभी नहीं है, अभी यहाँ पे जियो फेंसिंग का बताया नहीं मैंने, तो भाई एक साल पहले बताया था जियो फेंसिंग, यानी कि आप यहाँ से यहाँ तक गए, फिर यहाँ से यहाँ तक गए, फिर वापिस आ गए, ये इतना आपका सेट किया जा रहा था। और एक बाउंड्री बनानी, आर्टिफिशियल बाउंड्री बनाने वाले थे वो, और अगर आप इसके बाहर गए तो सिग्नल मिलेगा इतना, यानी कि ये तो भाई आपका स्टेप बाय स्टेप मॉनिटरिंग हो गया, बहुत अपोज हुआ इसके लिए। और मैंने कम से कम आज से 10 बार बोला है कि मैडम आने के बाद, क्योंकि देखो मैडम क्या है, मैडम I am Ahmedabad से पढ़ी, पूरा कॉर्पोरेट कल्चर है। कॉर्पोरेट में क्या होता है, अभी काम करो नहीं तो घर जाओ, काम करो नहीं तो घर जाओ, ये है। इसके पहले के जो थे वो I S, I S officer को पता होता है, आई ए एस ऑफिसर्स क्या करते हैं, बैलेंस करते हैं, उनको पता है भाई गवर्नमेंट का सेटअप कैसा है, प्राइवेट का कैसा है। आप देखो त्यागी सर थे, उसके पहले भिड़े सर थे, उसके पहले यूके सिन्हा थे, बहुत ज़बरदस्त लोग थे, बहुत दामोदरन सर थे, मैं तो उस टाइम एम बी ए कर रहा था, बहुत ज़बरदस्त लोग थे, उनको पता है गवर्नमेंट कैसा चलाना। ये प्राइवेट जैसा अभी मैडम का जो है वो प्राइवेट जैसा कर, ठीक है, अकाउंटेबिलिटी बढ़नी चाहिए, लेकिन इतना नहीं कि लोग परेशान हो जाएं। ये कब इतना लेवल पे लोग कब जाते हैं, जब बहुत परेशानी आती है तब जाते हैं, ठीक है। तो हमें भाई ऐसा नहीं करना ये एग्जाम इतनी परेशान, भाई अगर आप ऐसा सुनेंगे तो भी आईएएस में प्रेशर है, यूपीएससी में प्रेशर है, आर्मी में प्रेशर है, तो फिर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर घर पे बैठेंगे, घर पे बैठ के भी फिर टेंशन आएगा। तो ऐसा नहीं है, हमें देखना है भाई अभी 34 लाख रुपए सैलरी मिल रही तो काम तो करना है कहाँ पे।
ठीक है। आप जो एंटरप्रेन्योर है उनको पूछिए भी पंद्रह सोलह घंटे काम करते हैं, फिर उस प्रपोर्शन में उनको करोड़ में पैसा भी मिलता है। तो ये हमें देखना है कि भाई कितना काम करना है और कितने पैसे पे खुश रहना है और क्या करना है, ठीक है। तो ये जो बात है, अभी आपने क्या हुआ मीडिया में वो भी देखा, इनका रिस्पॉन्स भी देखा, ये ऑफिशियल रिस्पॉन्स है और इतना हुआ है यानी कि कुछ ना कुछ अंदर हुआ है। अभी आपका एग्जाम हो गया, अच्छा हुआ बाद में आया, अदरवाइज लोग डिस्टर्ब हो जाते। आपका एग्जाम भी हुआ है, अभी जिसको जिसको इंटरव्यू का कॉल आएगा हम प्रिपरेशन करेंगे। आपको क्या लगता है इसके बारे में? अगर आप में से कोई SEBI का ऑफिसर है जो ये देख रहा है तो <laughs> एनोनिमसली बताओ नीचे कमेंट सेक्शन में क्या चल रहा है, ठीक है। Thanks for watching and all the best for your studies and upcoming examinations.